Hi friend, welcome to PLC. मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम मतलब डायरेक्ट मैसेज भी आ रहा है कि सर मेरा क्वालिफिकेशन ये है, अ, क्या मैं फॉर्म डाल सकता हूँ? और बहुत सारे लोग यूट्यूब पे भी कमेंट कर रहे हैं कि क्या मैं फॉर्म डाल सकता हूँ, क्या मैं एलिजिबल हूँ, Degree मेरा इस प्रकार का है। तो देखिए, कंप्यूटर साइंस में बहुत तरह के Degree को अलाउ किया गया है, लेकिन कुछ कुछ Degree है जिसको अलाउ नहीं किया गया है और वो Degree वाले भी हमें मैसेज कर रहे हैं। तो मैं सोचा कि उस पर मैं एक वीडियो बनाऊं और एक आधार रख के, मतलब एक जो भी ऑफिशियल कोई रेफरेंस ले लूं जिससे आपको थोड़ा सा उसकी ऑथेंटिसिटी पता चले। तो अभी आपके सामने एक पेज दिख रहा होगा, ये गया यहाँ पे लिखा हुआ है, गया ज़िला, बिहार में गया ज़िला है, आप लोग को पता होगा ही। तो गया जिला का जो कार्यालय है, जिला शिक्षा पदाधिकारी, उनके द्वारा एक Notice दिया गया है और ये Notice उन लोगों को दिया है जो BPSC TRE वन में बैठे थे और वो अपना औपबंधिक नियुक्ति पत्र भी ले चुके हैं, लेकिन फिर भी उनका जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जा रहा है तो उनके डॉक्यूमेंट में कुछ कमी पाई गई है, जि, जिसके वजह से उनको बुलाया गया है छः ग्यारह को, मतलब छः नवंबर को उनको ग्यारह बजे दफ्तर बुलाया गया है कि आप आकर अपना जो भी मूल कागजात है उसे लेके आप आइए और जो भी आपको अपने पक्ष में जो भी रखना हो डॉक्यूमेंट वगैरह वो रखिए। और एक तरह से वो डाउटफुल हैं, मेरे कहने का मतलब एक तरह से वो डाउटफुल हैं, जिसकी वजह से उनको बुलाया गया है। अब देखिए, अब यहीं से आपको समझना है कि क्या आप एलिजिबल हैं कि नहीं है। तो जो भी कंप्यूटर साइंस का जो भी कैंडिडेट हैं आप लोग, कंप्यूटर साइंस का जो भी Degree आपके पास है, तो नोटिफिकेशन में चले जाइए, कंप्यूटर साइंस का पूरा एक लिखा हुआ है कि ये Degree ही अलाउ है। अगर वो Degree सीधा सीधा Degree है, मतलब जो Degree लिखा हुआ है वो आपके पास सीधे तौर पे है, तो कहीं से टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन उसमें स्पष्ट नहीं लिखा हुआ है, जैसे लिखा है समकक्ष, मतलब एक उसके इक्विवेलेंट कोई डिप्लोमा हो तो वो भी चल जाएगा, तो मैटर वहीं पे फंस रहा है। तो अब देखिए आगे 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 हम लोग कंप्यूटर साइंस वाले को ही, तो अभी क्या है कि कंप्यूटर साइंस वाले का जो है बस मैं उसी को एक तरह से हाईलाइट करूंगा। तो सबसे पहले देख लीजिए रोल नंबर जिनका है उनको छोड़िए, चलिए यहाँ से ग्यारह बारह है, कंप्यूटर साइंस आप देख रहे हैं। थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, PG computer application diploma, PG computer application diploma एवं बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग। जो भी यहाँ पे बीटेक किए हुए हैं वो कंप्यूटर साइंस से बीटेक नहीं किए हैं, उनका जो बीटेक है वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में है और उनके पास ये जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिप्लोमा है।
लेकिन ये डाउटफुल है क्या कि ये ये इनके पास हंड्रेड परसेंट क्या ये इनके पास उस तरह का डॉक्यूमेंट है, Degree है, जिस, जिससे चलते इनका एलिजिबिलिटी तय हो जाए। तो ये थोड़ा सा डाउटफुल है, इसी के लिए इनको बुलाया गया है। अब वहाँ पे अपना जाकर दिखाएँगे जो डिप्लोमा है और वहाँ के जो अधिकारी हैं वो अपने स्तर पे चेक करेंगे क्या ये इनको लिया जाए या छोड़ा जाए, ठीक है। तो उसी तरह से अगर आपके पास भी इस तरह से अगर कोई Degree हो तो देखिए एग्जाम में बैठ जाइए, बैठ जाइए, थोड़ा सा रिस्क लीजिए, लेकिन अपने हम बोलेंगे कि आप अपने स्तर पे रिस्क लीजिए। अब मेरे कहने में भी नहीं, नहीं आइए, आपको अगर लगे तो आप बैठिए। हो सकता है कोई मैटर अगर आपका इस तरह से फंसे तो आपको बुलाया जाए ऑफिस, और वहाँ पे जो उनका जो एक्सपर्टीज जो होगा वो बोलेंगे कि हाँ ये चलेगा, तो आप एक तरह से आपको अलाउ कर दिया जाएगा, नहीं तो रिजेक्ट होना हो तो वहाँ पे भी रिजेक्ट हो सकता है। मेरे कहने का मतलब ये है कि बहुत सारा Degree है और बहुत सारा Degree को एक तरह से नोटिफिकेशन में मेंशन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसीलिए वो लोग लिख देते हैं समकक्ष या इक्विवेलेंट। तो वो समकक्ष है या नहीं है ये कौन चेक करेगा, तो वह उस तरह के उनके पास जो भी अथॉरिटी होगा, जो भी ऑफिसर होंगे वही चेक करेंगे, वही बताएंगे, मैं भी नहीं बता पाऊंगा आपको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक और जो कंप्यूटर विज्ञान के हैं वो क्या बोल रहे हैं कि चार ईयर का बीटेक है, ठीक है, फोर्थ ईयर बीटेक सिर्फ है, आईटी या सीएस नहीं है। देखिए ये भी अच्छी बात है, ये तो सरासर ये इनका वैलिड नहीं है, क्योंकि बीटेक तो है, कोई बात नहीं, बीटेक चाहिए, लेकिन सीएस का बीटेक होना चाहिए, आईटी का बीटेक होना चाहिए, लेकिन आईटी का बीटेक नहीं है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लेकर या कंप्यूटर साइंस लेकर इन्होंने बीटेक नहीं किया तब तो इनका इनको ये पात्र नहीं होंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए स्टेट तथा बीटेक एक ही सत्र के हैं, इस पे भी आप लोग ध्यान दीजिए। स्टेट इन्होंने मान लीजिए कि इन्होंने स्टेट 2019 में किया, 2019 में किया और 2019 में ही इन्होंने बीटेक भी पास किया, तो कैसे हो सकता है? आप पहले बीटेक कंप्लीट कीजिएगा, उसके बाद स्टेट दीजिएगा। तो ये भी थोड़ा सा डाउटफुल कैटेगरी में आ गए हैं, इसीलिए इनको भी बुलाया गया। तो अब वहाँ पे जाके अपना ये बोलेंगे कि ठीक है, एक महीने पहले ही मेरा बीटेक क्लियर हो गया था, उसके बाद मैंने स्टेट में बैठा। अब वहाँ पे जो भी क्लियरिफाई करना है ये अपना करेंगे। उसी तरह से इनका भी वही हाल है। तो देख लीजिए बड़ा गहन स्तर पे जांचा जा रहा है डॉक्यूमेंट को। तो कंप्यूटर साइंस वाले लोग ऐसे ही बदनाम है, तो थोड़ा सा आप भी अपना विचार कर लीजिएगा क्या करना चाहिए। देखिए यहाँ पे बीसीए है लेकिन पीजी नहीं है, पीजी में एमबीए है। देखिए यहाँ पे बीसीए है और पीजी में एमबीए है, और मेरा जो एक तरह से मेरा मन जो कह रहा है इनको अलाउ कर दिया जाएगा, क्योंकि आप बीसीए होना चाहिए और बीसीए के साथ कोई पीजी होना चाहिए। तो पीजी में आपका एमबीए है, तो एमबीए भी तो एक तरह का पीजी ही ना है, मास्टर Degree ही ना है, तो हो सकता है इनको अलाउ कर दिया जाए, लेकिन फिर भी उनको थोड़ा डाउटफुल लगा होगा तो वो बुला लिए होंगे उनको, ठीक है।
एमएससी IT है तथा बीटेक है, तो अब यहाँ पे एमएससी IT है तो दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। एमएससी IT को एमसीए के इक्विवेलेंट माना जाता है, लेकिन हाँ एमएससी IT नहीं लिखा है कहीं भी नोटिफिकेशन में, तो हो सकता है इसी कारण इनको बुलाया गया हो। एमएससी IT तथा बीटेक है तो हो सकता है ये बीटेक भी किए हो, लेकिन बीटेक इनका कंप्यूटर साइंस से नहीं हो, तो इन्होंने एमएससी IT भी कर लिया हो, तो दो Degree है, तो अब ये जाकर वहाँ पे अपना क्लियरिफाई करेंगे। और ये तो सरासर इनका ख़त्म हो जाएगा कि ये एमए बस इंग्लिश से किए हैं, बीसीए अगर साथ में किए होंगे तो चल जाएगा, लेकिन ऐसे नहीं चलेगा। यहाँ एमसीए का सर्टिफिकेट इन्होंने दिया है लेकिन ये स्पष्ट नहीं है, तो ये जाके अपना फिर अपना जो भी होगा सर्टिफिकेट वहाँ पे दिखाएंगे। हो सकता है इन्होंने जो भी अपलोड किया हो वो हंड्रेड के बी के चक्कर में, ये तो बात हम कल भी बताए थे आप लोगों को, हंड्रेड के बी में डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट करने के चक्कर में क्वालिटी काफ़ी उसका गिर जाता है। लेकिन फिर भी आप अगर अच्छे से उसको अच्छे से स्कैन करके करते हैं, थोड़ा सा अच्छे से अगर नॉलेज है टेक्निकल, तो आप एकदम एचडी क्वालिटी में भी ले आ सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को हंड्रेड के बी के नीचे भी। तो हो सकता है उसी कारण इनका मामला फंस रहा हो। तो ये सब मैं इसीलिए आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको यहाँ से बहुत सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि एमसीए का इनका सेशन सोलह सत्रह है, तो सोलह सत्रह सेशन है तो इनको पता ना क्यों बुला लिया। हालांकि ये सही है, उन्नीस से पहले आपका क्लियर हो जाना चाहिए था, 2019 से पहले, लेकिन कुछ ना कुछ कारण होगा। यहाँ पे एमसीए का सेशन 2021 है, तो ये तो गए, इनका तो किसी सूरत में अब होने वाला नहीं है। एमए इन, ये एमए किए हैं एल एस डब्ल्यू से, आ, शायद ये लॉ है, लॉ की Degree है, पता नहीं, हम भी उतना कंफर्म नहीं है, तो ये भी तो गए। यहाँ पे M A in public administration, अब पता नहीं एमए के साथ अगर पहले बीसीए किए होंगे तो चलेगा, नहीं तो ये भी चले जाएंगे। यहाँ पे कंप्यूटर साइंस, देखिए यहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत सारे लोग हैं जो हमको कमेंट कर रहे हैं, सर हम तीन साल का कंप्यूटर साइंस का इंजीनियरिंग डिप्लोमा किए हैं, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा किए हैं, क्या हम एलिजिबल हैं? तो देखिए यहाँ पे इन लोगों को भी Notice दिया गया है तीन साल के कंप्यूटर इंजीनियरिंग वाले, तो अब वो डिसाइड करेंगे कि ये एलिजिबल हैं कि नहीं है, अब वो डिसाइड करेंगे। देखिए चार साल का होता है बीटेक, बीटेक अलाउ है, ठीक है। होता क्या है ना, मैं यहाँ पे थोड़ा सा बता दूं आपको, बीसीए प्लस एमसीए, ठीक है, तो बीसीए तीन साल और एमसीए दो या तीन साल, हालांकि बीसीए जो किया है एमसीए दो साल का भी करता है तो चल जाता है, मतलब पाँच साल का कंप्यूटर साइंस का नॉलेज है, ठीक है। बीटेक, कोई अगर बीटेक किया है तो ये बीटेक उनका चार साल का, तो ये चार साल और पाँच साल मतलब कोई बीटेक किया है और बीसीए प्लस, अब कोई बीसीए प्लस एमसीए किया है तो दोनों बराबर माने जाते हैं। इनका चार साल इनके पाँच साल के बराबर होता है। तो ऐसे मान के चला जाता है कि कम से कम आपको चार साल का तो कंप्यूटर का Degree होना चाहिए, बीटेक किया हुआ होना चाहिए, नहीं तो आपके पास पाँच साल का कंप्यूटर का Degree होना चाहिए। एमसीए कोई तीन साल का भी कर लिया तो कोई बात नहीं है, लेकिन कम से कम बीसीए अगर किए हैं, बीसीए एमसीए किए हैं तो चल जाएगा, और बीसीए के साथ मास्टर Degree भी किए हैं तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पे बीसीए को आधार बनाया जाता है, तो बीसीए में तीन साल का कंप्यूटर का Degree आपको चाहिए, तो तीन साल का Degree अब प्लस दो साल का मास्टर Degree जो होना एकदम जरूरी है। लेकिन इन्होंने केवल तीन साल का अगर कंप्यूटर साइंस का Degree लेके अगर सोच रहे होंगे कि हम बन जाए तो नहीं बन पाएंगे ये, तब ये एलिजिबल नहीं है। केवल तीन साल का ही किए होंगे तो एलिजिबल नहीं है, लेकिन इसके साथ अगर एमए वगैरह किए होंगे तो हो सकता है एलिजिबल हो सकते हैं। देख रहे हैं कितना सारा इसमें लोचा है। मैं फिर भी बहुत सारा चीज़ क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहाँ पे कंप्यूटर साइंस का फॉर्म डाले हैं, लेकिन लाइब्रेरियन का कोई कोर्स किया है, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, बड़ा मतलब बहुत तरह का ना कोर्स है दुनिया में। हमें लगता है शायद ये भी एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। एमसीए का सेशन ही इनका ज़्यादा है, 2019 से पहले होना चाहिए था। PG degree in information technology, अब इनका पीजी Degree इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में है, ठीक है, लेकिन बीसीए अगर होगा तो ये चल जाएंगे, लेकिन बीसीए नहीं होगा तो फिर ये नहीं चल पाएंगे, ठीक है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि केवल एमसीए, केवल एमसीए भी अगर आपके पास हो दो साल वाला तो भी आप एलिजिबल नहीं हैं। इसके साथ ब्रिज कोर्स होना जरूरी है, जो साल भर का एक तरह से आपको एक्स्ट्रा Degree दे देता है, तभी आप एलिजिबल होंगे। अब, अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, हालांकि अब इधर कुछ नहीं है, थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं। देखिए यहाँ भी एक कंप्यूटर साइंस के हैं, master degree in other subject and MCA is not available. देखिए तो ये तो सारा सब चलेगा, ठीक है, एमसीए इनके पास अवेलेबल नहीं है, मास्टर Degree अदर सब्जेक्ट में है, ठीक है। अब लेकिन इसमें नहीं लिखा है बीसीए है कि नहीं, बीसीए अगर रहता तो जरूर लिख देता, इसका मतलब बीसीए इनका नहीं है। यहाँ पे भी ये भी इनका नहीं चलेगा, ठीक है, ये भी तो नहीं चलेगा। चलिए तो ये वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। इस, इस ये वीडियो लाने के लिए मेरा इसके पीछे का उद्देश्य यही था कि फॉर्म अब आप लोग डालिएगा तो डालने से पहले एक बार ज़रूर देख लीजिए कि आपका क्या कोर्स है, और जो भी मन में डाउट वगैरह है थोड़ा सा ये वीडियो हेल्प करेगा आपको उससे निकलने में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।